Dosto आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल में जितने भी ये जीमेल के मैसेजेज आप देख रहे हैं, इनको एक ही क्लिक में यानी कि एक ही बार में कैसे डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों आपको अलग-अलग डिलीट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप सिर्फ एक बार में ही सारे के सारे मैसेज यानी कि emails को डिलीट कर सकते हैं एक ही बार में। आप देखेंगे यहाँ पर आपको काफ़ी सारे emails देखने को मिलते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे इतने emails पड़े हुए हैं दोस्तों। यहाँ पर ऑल emails देखेंगे तो 99 प्लस emails है, प्राइमरी emails देखेंगे तो 99 प्लस है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे मैसेजेज हैं, यहाँ पर बहुत सारे emails पड़े हुए हैं दोस्तों मेरे इसमें। तो अब इनको एक ही क्लिक में यानी कि आप क्लिक करेंगे और सारे के सारे डिलीट हो जाएंगे। तो एक बार में कैसे डिलीट करें इन सबको, वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को ध्यान से देखना, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको समझ में आएगा। यदि आपके एक ही क्लिक में पूरे emails डिलीट नहीं हुए तो दोस्तों मैं यूट्यूब पर वीडियो बनाना छोड़ दूंगा, ये मैं आपसे पक्का बोल रहा हूँ, गारंटी से के साथ मैं बोल रहा हूँ। आप ये आपको यदि ये वीडियो पसंद आ जाए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में आपको जीमेल लिख देना है। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ, ऐसी ट्रिक्स वाली वीडियो लाता रहता हूँ। तो आप यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करके जो घंटे का निशान आपको दिखाई देता है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि किस तरीके से आप सारे emails को एक ही क्लिक में यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं, कैसे वो भी। तो इसके लिए आपको सबसे पहले गूगल में यहाँ पर जाना होगा, क्रोम ब्राउज़र में चल जाइएगा और दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है। क्या सर्च करना है, मैं आपको सबसे पहले तो ऊपर थ्री डॉट्स पे जाना है और उस पर जाने के बाद में यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे इस पर क्लिक करने के बाद में अब आपको सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जीमेल यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है। तो हम जीमेल यहाँ पे सर्च कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा, आप खुद देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे जूम कर लेंगे थोड़ा सा। जूम करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। तो सबसे फर्स्ट नंबर की जो वेबसाइट है जीमेल गूगल, इस पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये डेस्कटॉप साइट में है, मैंने आपको बता दिया डेस्कटॉप साइट में आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर अब आप देखेंगे काफ़ी सारे यहाँ पर emails आपको देखने को मिलेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं 1727 पता नहीं ये इनबॉक्स में पड़े हैं दोस्तों, और पता नहीं कितने emails इसमें भरे पड़े हैं। यहाँ पर यहाँ पे आप दो हज़ार बावन emails है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये दो हज़ार बावन। तो दोस्तों यहाँ पे और भी होंगे, तो इनको एक बार में कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ऊपर आप देखेंगे आपको एक बॉक्स दिखेगा दोस्तों। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको एक बॉक्स दिखेगा, तो उस पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पर इस बॉक्स में मैंने क्लिक कर दिया तो यहाँ पे देखेंगे आप यहाँ पर लिखा हुआ है ऑल 50 conversations on this page are selected, यानी 50 emails यहाँ पे सेलेक्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों अब मैं यहाँ पे डिलीट करूँगा तो ओनली 50 ही डिलीट होंगे, लेकिन मुझे तो पूरे डिलीट करने हैं। तो यहाँ पे इसके बगल में देखेंगे, यहाँ पे अब आप देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं सेलेक्ट ऑल दो हज़ार बावन कन्वर्सेशंस इन प्राइमरी, यानी प्राइमरी में जितने भी दो हज़ार बावन कन्वर्सेशंस हैं सभी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम इस पे, इस पे ये जो लिखा हुआ है सेलेक्ट ऑल दो हज़ार बावन कन्वर्सेशंस इन प्राइमरी, इस पे हम क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे अब आप पढ़ेंगे, अब आप पढ़ लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है ऑल दो हज़ार बावन conversations in primary are selected, यानी कि सारे दो हज़ार बावन emails हैं वो सेलेक्ट हो चुके हैं। अब दोस्तों आपको एक क्लिक करना है डिलीट के बटन पर और सारे emails यहाँ पर डिलीट हो जाएंगे। वो कैसे? तो दोस्तों यहाँ पर आपको जूम करना है, मैं जूम करके बता देता हूँ। जूम करने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे ये आपको डिलीट का ऑप्शन दिख रहा होगा बीच में, बिल्कुल बीचों बीच में देखिए, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं क्लिक इसलिए नहीं करूँगा क्योंकि दोस्तों मेरे जितने भी emails हैं, यानी काफ़ी सारे ऐसे emails हैं जो मेरे बहुत ज़रूरी है, बहुत इम्पोर्टेंट है मेरे लिए, इसलिए मैं यहाँ पे डिलीट करके नहीं बता सकता, मैं यहाँ पे डिलीट नहीं करूँगा। लेकिन दोस्तों आप चाहें तो मैं कुछ यहाँ पे डिलीट कर सकता हूँ, कुछ emails मैं यहाँ पर डिलीट कर सकता हूँ। वो कैसे, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ करके दिखा देता हूँ मैं आपको। तो मैं बैक में जाता हूँ और वापस यहाँ पे आ जाता हूँ। वापस आने के बाद मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ कुछ, जैसे कि मैं ये Angel One, Bank of Baroda, Groww और यहाँ पे Paytm offer, Bank of Baroda, ये मैंने सेलेक्ट कर लिए हैं दोस्तों। अब इनको मैं यहाँ पे डिलीट करूँगा तो मैं यहाँ पे इस पे ये डिलीट का बटन दिख रहा है आपको बीच में, इस पे मैं क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे यहाँ पे पाँच emails डिलीट हो चुके हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप डिलीट कर सकते हैं। जैसे कि मैं ये दो और करके दिखा देता हूँ ऊपर ही ऊपर के, ग्रो एंड फ़ोन पे, तो इन दोनों को भी मैं यहाँ पर डिलीट कर दूंगा, तो ये दोनों भी डिलीट हो चुके हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने मोबाइल के अंदर क्रोम ब्राउज़र पर एक ही क्लिक में, वन क्लिक में आप सारे emails डिलीट कर सकते हैं दोस्तों। केवल आपको जैसे मैंने बताया वैसे आपको फॉलो करना है बस।